जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। आठ बज के आठ मिनट हो गई है। सबसे पहले मैं टाइम दिखा देता हूँ आपको। आठ बज के नौ minute, eight point zero nine A M, सत्रह March, eight point zero nine A M, सत्रह मार्च दो हज़ार बाईस। और एस जी एक्स Nifty तो आप सबको पता ही होगा, आप अपने अपने घर पे भी मज़े से देख रहे होंगे अभी। दो सौ साठ के आसपास दिखा रहा है, सत्रह दो सौ साठ। एक मिनट आ जाए। छः बार रेट बढ़ाने के संकेत, तेईस में तीन बार, ठीक है, कोई बात नहीं। दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर पे एस जी एक्स Nifty आ रहा है और two sixty three points up है। तो सबसे पहले ये मैं कब कब दिखाना चाहता हूँ आपको कि आज मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कोई वर्ल्ड कप जीता है, स्टॉक मार्केट का वर्ल्ड कप, और इस पे मैं गाना बजाना चाहूँगा, सारे बियर्स तुम्हारी तो फाड़ डाला, अकेला पीजे था पंद्रह छः सौ सत्तर पे, हिम्मत करके बोल रहा था एक ही टारगेट है, सत्रह पाँच सौ, सत्रह सात सौ पचास, अठारह हज़ार और अठारह तीन सौ। आठ मार्च को भी पंद्रह छः सौ सत्तर का लो बनाया था, आठ मार्च को भी पंद्रह छः सौ सत्तर का लो बनाया था, और उस दिन भी ये अकेला शख्स पीजे ऑन अर्थ था, इस पूरे पृथ्वी पे अकेला एक शख्स था जो इतना बड़ा टारगेट दे रहा था कि सत्रह पाँच सौ, सत्रह सात सौ पचास, अठारह हजार और अठारह तीन सौ, ये चार टारगेट्स मैंने हर वीडियो में दिए हैं। आप चाहे तो सारे वीडियो खंगाल लीजिए, हर वीडियो में मैंने बोला है। और अगर आप सत्रह पाँच सौ सत्तर, सोलह, पंद्रह छः सौ सत्तर से गिनोगे सत्रह पाँच सौ का लेवल, तो लगभग लगभग उन्नीस सौ पॉइंट्स बढ़ना पड़ता है Nifty को। वहाँ पे भी माहौल सुनिए, वार चल रहा है, रशिया यूक्रेन का वार चल रहा है, फेड की तलवार लटकी हुई है, उस माहौल पे भी मैंने आपको यही बोला, यानी कि I am unstoppable. इसको पढ़ लीजिए, अनस्टॉपेबल, यहाँ उल्टा दिखेगा आपको क्योंकि मैं सेल्फी वीडियो से बनाता हूँ, अब खुद से बनाता हूँ अपने हाथ से, किसी की मदद नहीं लेता हूँ वीडियो बनाने में भी। अनस्टॉपेबल लिखा हुआ है मेरी टी शर्ट पे, है ना। तो ये अनस्टॉपेबल पीजे आज आपके सामने आ गया है। और दोस्तों आज अपने अपने घर पे एक सैल्यूट मार के या ताली मार के ज़रूर एक फ़ोटो मुझे व्हाट्सअप करिएगा, बस एज ए जेस्चर, मुझे पता चलेगा मुझे कितने दर्शक लाइक करते हैं। इस फोटो में ऐसे सैल्यूट होना चाहिए या फिर एक ताली बजाते हुए, जो आपको लगे। सैल्यूट आप नहीं मारना चाहते, कोई मैं बहुत बड़ा नेता तो हूँ नहीं, है ना, तो जो आपकी मर्जी। तो फिलहाल मैं अब आपसे बात करूंगा आज। तो दोस्तों सत्रह दो सौ सत्तर, अब एक बार माहौल पे बात करते हैं हम लोग।
खाली मैंने सत्रह पाँच सौ बोल बोल के वहाँ नहीं रुका, आपको हर दिन का भी गाइडेंस परफेक्ट दिया कि इस समय बेच दीजिए, इस समय। हाँ, कल लास्ट में मैंने बोला था कि एक बार बेच दी, कल शायद 950 मिल सकता है, लेकिन कभी भी अपना टारगेट नहीं चेंज किया और कभी भी आपको ज़िंदगी में पुट लेने नहीं बोला, पुट लेने नहीं बोला। खाली एक दिन उस दिन बोला था, उस दिन इंट्रा डे के लिए कि एक बार आपको 800 के नीचे आएगा, तो आया भी था, 800 के नीचे नहीं 550 आया था, वो परसों की बात है, है ना। तो वो देखिए वहाँ पे भी मेरा क्या क्या टारगेट था, सत्रह छः सौ तीस के ऊपर क्लोजिंग आएगी, सोलह छः सौ तीस के ऊपर क्लोजिंग आएगी तो फिर से हमारा टारगेट वही है सब कुछ। तो देखिए दोस्तों, सारे बियर्स मर गए, उनकी चड्डियाँ तक उतार दी मार्केट ने, चड्डियाँ तक उतार दी, और वो सारे यूट्यूबर्स डूब के मर जाने चाहिए साले, पब्लिक को उल्लू बनाते सिर्फ। चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार। दोस्तों अकेला शख्स था, एक ही बात पे अडिग था। मेरे कई दोस्त मुझे बोल रहे थे तू पागल हो गया, मैं बोला मैं पागल ही छू। पंद्रह छः सौ सत्तर वाला दिन का भी वीडियो आप चेक कर सकते हो, आठ मार्च को। उस समय तो किसी की भी साँसें फूल जानी चाहिए, लेकिन प्रमोद जैन अडिग था और बोला था इसी मार्च में यही टारगेट है, इसी मार्च में, जबकि वार भी चालू है, जबकि फेड की तलवार भी। चलिए फेड वाला मामला तो आज ख़त्म हो गया क्योंकि 25 बेसिस पॉइंट की रेट हाइक कर दी है जेरेमी पोवेल साहब ने, और अब 2022 में 6 बार और बढ़ाएँगे, ये भी उन्होंने बोला है, और 2023 में 3 बार और बढ़ाएँगे, तो ये उन्होंने बोला। और ये जो 25 बेसिस पॉइंट की रेट हाइक हुई है ये आफ्टर 2018 पहली बार हुई है। तो मुझे तो ये सब कुछ पता था, ये डिस्काउंटेड था मार्केट, सब कुछ डिस्काउंट। आप लोग वार वार, अरे वार से हमारा क्या लेना देना, हमारा, मैं हर वीडियो में बोलता था हमारा लेना देना क्रूड से है। क्रूड जो तूफानी रॉकेट की तरह बढ़ रहा है वो हमारी पास कर रहा है, हमारी बम्बू कर रखा है हमारी इकोनॉमी की, ठीक है। तो क्रूड का भी क्या हाल हुआ याद है, 97 80 पे क्रूड मैंने तो क्या बोला था, यहाँ ठोक दीजिए, डरिए मत, कोई आपको 150 बोल रहा बोलने दीजिए। तीन हज़ार रुपये वहाँ से गिर गया क्रूड, ठीक है, ढाई हज़ार तीन हज़ार रुपये। आज क्या हो गया, 96 डॉलर पे आ गया क्रूड, जो एक सौ तैंतीस या चौंतीस डॉलर तक गया था, पिछले कुछ दिन पहले की बात है। उसका भी कॉल मेरा बहुत ज़बरदस्त था, अगर आप सही से सोचो तो, है ना। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें मैंने हर रेट पे बोला खरीद लीजिए, और मैंने कई बार दिखाया, मैंने सोलह पाँच सौ के कॉल बाई करवाए हैं, सत्रह हज़ार के कॉल बाई करवाए हैं, जबकि वो कॉल क्या रेट में मिल रहे थे सत्रह हज़ार के, मालूम आपको? और मैंने चौबीस तारीख के भी बाई करवाए, सत्रह तारीख के भी बाई करवाए लोगों को सत्रह हज़ार के, वो दस रुपये में भी बाई कराए, बारह रुपये में भी बाई करवाए। क्या हो गया उनका?
आठ तारीख से आज सत्रह तारीख है, इसमें सो रवि, शनि रवि की छुट्टियां भी होगी, कोई एक दिन की छुट्टी भी होगी, तो कितने ट्रेडिंग डेज लगे भाई साहब सत्रह हज़ार तीन सौ पे पहुँचते हुए? कितने लगे? मैंने बार बार चीख चीख के हर वीडियो में बोला था कि ये मार्च सीरीज बहुत बड़ा है, आप लोग घबराइए मत, इकतीस मार्च को एक्सपायरी है, सब कुछ दिखेगा आपको, मैं जो बोल रहा हूँ हर वीडियो में बोला ये। एनीवे, ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं ज़रूरी नहीं है, खुश होना चाहिए लेकिन इतना भी नहीं। चलिए अब इंसानियत पर आ जाता हूँ मैं, क्योंकि थोड़ा हैवान बनना पड़ा मुझे उन सब नकली यूट्यूबर्स को जवाब देने के लिए, ठीक है। बिना पेन के जितने लौटे हैं ना साले, दस दस लाख सब्सक्राइबर जमा कर लिए, चोर उचक्के साले, जिनको आता वाता कुछ नहीं है, कुछ भी बोल देते हैं बस ऐसा वैसा वैसा, जहाँ गाड़ी लुढ़क रही वहाँ लुढ़क जाते हैं बस, अपना व्यू कुछ नहीं है, अपना टैलेंट कुछ नहीं है, ठीक है। अरे कुछ लॉजिकल बात करो, जो टीवी में दिख रहा है वो तो सबको दिख रहा है, तुम क्यों बाई या सेल दे रहे हो उसका लॉजिक दो। कल पहली बार एफ आईज ने बाइंग का डाटा दिखाया है, तीन सौ बारह करोड़ बाई किया कल एफ आईज ने पहली बार, यानी कि आज की तेजी टिकेगी कि नहीं टिकेगी ये मालूम नहीं, मगर मुझे ऐसा लगता है कि आज आपको प्रॉफिट जरूर बुक करके जाना पड़ेगा। क्यों, उसका कारण बता दूं। मैं ये नहीं बोल रहा कि मंदी आ जाएगी, मंदी मुझे अभी मंगल बुधवार तक तो कोई चांस नहीं लग रहा, मंगलवार तक तो एटलीस्ट नहीं लग रहा, ठीक है। मंगलवार, मंगलवार यानी कि क्यों, देखिए सोमवार का न्यूमरोलॉजी अगर मैं मिलाऊं, इक्कीस तारीख सोमवार, इक्कीस यानी तीन का अंक, मैं, मैं न्यूमरोलॉजी अपनी, अपनी स्टाइल से बनाया हूँ, किसी से कॉपी नहीं करता हूँ, कोई किताबी बात, अपनी न्यूमरोलॉजी। इक्कीस सोमवार, तीन सोमवार, मतलब गुरु चंद्र गज केसरी योग। बाईस और मंगलवार का मैंने कितना बार कॉम्बिनेशन बताया आपको, चार का अंक और मंगलवार तेजी वाला दिन होता है, ये भी बताया था, ठीक है। राहु का अंगल, राहु का अंक और मंगलवार, तो ये भी मैंने आपको बताया था। और दूसरा मार्केट मोमेंटम भी आज ही पकड़ा है। कल पहली बार नौ सौ पचास के ऊपर बंद किया, जहां वो ट्रेंड लाइन में ड्रॉ कर रहा था उसके ऊपर क्लोजिंग आई। तो वो क्लोजिंग आने के बाद मैं ये बोल सकता हूँ कि मार्केट तेजी में तो घुस गया है। अब सोलह आठ सौ एक मेजर सपोर्ट हो गया मार्केट के लिए, सोलह आठ सौ जो मैं अब सोलह आठ सौ एक बहुत बड़ा मेजर सपोर्ट हो गया है, याद रखिएगा। लेकिन अभी हम सत्रह पाँच सौ, सत्रह सात सौ पचास, अठारह हज़ार और अठारह तीन सौ, ये मेरे चारों टारगेट है। इसमें से मैंने बार बार हर वीडियो में बोला कि एक भी अचीव हो जाएगा तो ये वंडर हो जाएगा इस स्टॉक मार्केट का, और वंडर होने वाला है। ये सत्रह पाँच सौ तो अचीव होगा ही होगा, बाकी का मुझे नहीं मालूम। तो बस उस हिसाब से चलिएगा। लेकिन तीन दिन की छुट्टी है तो कॉल पुट के प्रीमियम काफ़ी घट जाएंगे तीन दिन की छुट्टी में। हमारे यहाँ कल होली की छुट्टी है, वर्ल्ड मार्केट चालू रहेंगे, तो आज सावधानी से अपना प्रॉफिट जहाँ मिलता है वो ले लीजिएगा। और अब कैसे खेलना है, अब अगर आपको फिर भी सोचते हैं कि कुछ लेके जाना है तो 500 पॉइंट ऊपर का कॉल और 500 पॉइंट नीचे का पुट दोनों बराबर क्वांटिटी में लेके जाना चाहिए। इसको बोलते हैं स्ट्रेंगल, क्योंकि तीन दिन की छुट्टी के बाद मार्केट क्या घुमाव लेगा ये आपको और मुझे पता नहीं है। तीन दिन की छुट्टी उसमें हो सकता है रशिया का वार भी ख़त्म हो जाए और मार्केट सुपर तेज़ी में आ जाए। तो आप क्या करेंगे, अगर आपको तेज़ी ज़्यादा लग रही है तो दो कॉल और एक पुट लीजिएगा। अगर आपको मंदी ज़्यादा लग रही है तीन दिन के बाद तो दो पुट और एक कॉल लीजिएगा, ताकि आपको लॉस नहीं हो। लेकिन 500 पॉइंट ऊपर के और 500 पॉइंट नीचे के करंट मार्केट प्राइस, ठीक है, दोनों चीज़ों में, ताकि आपका प्रीमियम इतना नहीं घटे। क्योंकि जो आप अब एट द मनी या इन द मनी वाले लेके जाओगे उनका प्रीमियम बहुत घट जाएगा, क्योंकि तीन दिन मार्केट बंद रहेगा, ठीक है। तो ये भी आपको बताना ज़रूरी था। बाकी तेज़ी में रही आज दिन में, बची कुछ चड्डियाँ भी फाड़ देंगे इनकी बियर्स की, ठीक है। That's it, अभी के लिए इतना ही। आज कुछ भी दिन में रहा अपडेट तो मैं डालूंगा, लेकिन आज ज़रूर आपका प्यार दस गुना मिलना चाहिए मुझे। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।